Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने लॉ एंड ऑर्डर को बड़ा मुद्दा बनाया था और ख़ासकर सी एम योगी जो उस समय स्टार प्रचारक थे भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर को बड़ा मुद्दा बनाया था। लेकिन लगता है अब उन्हीं की ब्रिगेड माने जाने वाली हिन्दू युवा वाहिनी के कार्यकर्ता ही उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर खराब करने पर तुले हुए हैं। जब से योगी सत्ता में आए हैं तब से हिन्दू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं द्वारा जगह जगह पर मारपीट किए जाने और उसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल करने की वारदातें सामने आ रही हैं। ताज़ा मामला फिरोजाबाद से सामने आया है। फिरोजाबाद के सुहागगंज इलाके में हिन्दू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं ने एक प्रेमी युगल और उसके दो साथियों को पकड़ लिया, सरेआम सड़क पर उन्हें मारा, वीडियो बनाया और फिर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। पुलिस को जब इसकी भनक लगी तो पुलिस ने महानगर अध्यक्ष भरत सिंह समेत पचास लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज की और भरत सिंह यादव को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया, जबकि पकड़े गए प्रेमी युगल को delhi police के हवाले कर दिया। दिल्ली के नांगलोई इलाके की पुलिस प्रेमी युगल को लेकर दिल्ली वापस आ चुकी है। बता दें कि दिल्ली के नांगलोई इलाके से रहने वाली एक धर्म विशेष की लड़की एक धर्म विशेष के लड़के के साथ फरार हो गई थी, जिसके बाद से वो फिरोजाबाद के सुहागगंज इलाके में डेरा जमाए हुए थे। उनके साथ उनके दो और साथी थे। इसकी भनक जब वहां पर हिन्दू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं को लगी तो उन्होंने इस घर को घेर लिया, चारों को पकड़ लिया, पकड़कर चौराहे पर ले आए और आप तस्वीरों में देख रहे होंगे कि किस बेरहमी से वो इनको मारपीट रहे हैं। यही नहीं, इनकी दबंगई के हौसले इतने बुलंद हैं कि अपनी मारपीट और अपनी दबंगई की इस वारदात को इन्होंने कैमरे में कैद किया और सोशल मीडिया पर वायरल भी कर दिया। इसके बाद फिरोजाबाद पुलिस हरकत में आई और फिरोजाबाद पुलिस ने युवा वाहिनी के महानगर अध्यक्ष भरत सिंह समेत पचास लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज की और महानगर अध्यक्ष भरत सिंह यादव को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया, जबकि पूरे मामले की सूचना delhi police को दी। delhi police मौके पर पहुंची और फिरोजाबाद से लड़का लड़की उसके दोनों साथियों को लेकर नांगलोई आ गई। अब पुलिस इस मामले में आगे की कार्रवाई कर रही है। पर आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि हिन्दू युवा वाहिनी के ये लोग, ये कार्यकर्ता किस तरह से सरेआम कानून को अपने हाथ में ले रहे हैं, वो भी उस यूपी के अंदर जिस यूपी में आदित्यनाथ योगी जो मुख्यमंत्री हैं वो जब सत्ता में नहीं आए थे तो कहते थे कि हम जब आएंगे तो लॉ एंड ऑर्डर का यहाँ पर राज किया जाएगा और लॉ एंड ऑर्डर यहाँ पर पूरी तरह सही ठीक ढंग से रहेगा। लेकिन आप तस्वीरों में देखिए उन्हीं की ब्रिगेड हिन्दू युवा वाहिनी के कार्यकर्ता किस तरह कानून को अपने हाथ में ले रहे हैं।
और सरेआम सड़क पर इस प्रेमी युगल के साथ मारपीट कर रहे हैं। प्रेमी युगल राजधानी दिल्ली का है। इसके चलते यूपी पुलिस ने मामले में कार्रवाई तो की, लेकिन आप अरुण कुमार जो सी ओ सिटी हैं उनका बयान सुनिए। वो यह कहते हुए घबरा रहे हैं, डर रहे हैं, उनका खौफ साफ दिखाई दे रहा है कि पकड़ा गया भरत सिंह यादव, महानगर अध्यक्ष है हिंदू युवा वाहिनी का।
उन्होंने बताया रहा है उन लोगों को हिंदू वाहिनी के कुछ लोगों ने पकड़ लिया और उनके उस युवक के साथ जो प्रेमी था उसके साथ मारपीट की, थप्पड़ मारी और लातें मारी। क्या मामला है सर?
ऐसा मामला संज्ञान में आया है जिसमें कि अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और एक जो आरोपी व्यक्ति है उसकी गिरफ्तारी कर ली गई है।
कौन है सर ये हिंदू वाहिनी की संस्था मतलब?
ये ऐसा संज्ञान में आया है, इसके बारे में वेरीफाई किया जा रहा है।
तो सर ये ये क्लियर नहीं हो रहा कि हिंदू वाहिनी के थे क्या और
ये हम अभी क्लियर कर लेंगे। अभी जब वो क्लेम तो यही कर रहे हैं कि वो हिंदू वाहिनी के हैं, लेकिन हम जब तक कागज पत्र नहीं देख लेते तब तक ये कंफर्म नहीं बता सकते। ठीक है,
कितने लोगों के खिलाफ मुकदमा लगाया है सर?
ये एक व्यक्ति तो नामजद है और बाकी अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ लिखाया गया है, लगभग पचास व्यक्ति अज्ञात हैं।
आप समझ सकते हैं, अगर यह दिल्ली के प्रेमी युगल का मामला ना होता तो यूपी पुलिस पहले के मामलों की तरह हिंदू युवा वाहिनी के ऐसे कार्यकर्ताओं के खिलाफ कार्रवाई करने की हिम्मत नहीं जुटा पाती। इस मामले में जो कार्रवाई हुई है वो सिर्फ इसलिए क्योंकि मामला राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से जुड़ा हुआ है। यहाँ सवाल उस मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी है जो खुद को देश का सबसे बड़ा मीडिया होने का दावा करता है। रात दिन टीवी पर उसके रिपोर्टर्स चिल्लाते रहते हैं और तमाम हर मामले में हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान चिल्लाते रहते हैं और लोगों में नफरत फैलाने का काम करते हैं। लेकिन जब यहाँ पर हिंदू युवा वाहिनी के कार्यकर्ताओं की ऐसी हरकत सामने आई तो वो मीडिया इस खबर से नदारद है और इस खबर पर कुछ काम करता हुआ, बोलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। आगे बयान सुनेंगे भरत सिंह यादव का।
क्या मामला है पूरा?
ऐसा है, हिंदू युवा वाहिनी के कई कार्यकर्ता कार्यालय पर बैठकर एक मीटिंग में व्यस्त थे, तभी किसी मुखबिर का फोन आया कि एक सुहाग नगर में एक लव जिहाद की शिकार एक लड़की है जिसके साथ में तीन मुस्लिम लड़के हैं, जिसे वो कहीं ले जाने की फिराक में है। उसी सूचना पर हम लोगों ने उनकी घेराबंदी की और उनको वहाँ मौके पर पकड़ लिया है।
फिर क्या हुआ?
उन लोगों को वहाँ से थाना उत्तर बना के पुलिस के सुपुर्द कर दिया है।